Hello lovely ladies, welcome to my channel आप मेंसे कई लोग जाना चाहते हैं कि Unwanted 72 यूज करने के कितने दिन बाद पीरियड आ जाना चाहिए तो आज हम इस वीडियो में इसी बार में बात करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी Unwanted 72 एक Emergency Contraceptive Pill होती है Emergency Contraception के उपर मैं और एक वीडियो कर चुकी हूँ जिसका लिंक आपको description में मिल जाएगा तो अगर आप उसको थोड़ा detail में देखना चाहते हैं तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं description में link है तो अभी यहाँ आप messaging लोगों को यह बिल्कुल भी नहीं पता है कि Unwanted 72 क्या होती है उनके लिए मैं थोड़ा सा एक intro दूँगी उसके बाद मैं बताऊंगे कि Unwanted 72 लेने के कितने दिन के बाद तक period जो है वो आ जाना चाहिए और क्या expect कर सकते हैं period को लेकर Unwanted 72 लेने के बाद और अगर उस period में उस time में अगर आपका period नहीं आता है तो फिर आपको pregnancy test करा के देखना होगा तो देखें Unwanted 72 जो है यह एक emergency contraceptive pill होती है यह mankind company की brand name है Unwanted 72 medicine तो जो इसमें होती है वो एक artificial hormone होता है levonorgestrel जो की 0.75 mg की मात्रा में इसमें मौजूद होता है इस गोली में तो Unwanted 72 के अलावा इस medicine के और भी brand name से आते हैं जैसे की eye pill हुआ और इसके अलावा और भी brands इसमें होते हैं तो क्या होता है यह जो medicine होती है यह एक emergency contraceptive होती है यानि कि यह एक regular method of contraception नहीं होती है और नहीं इसे use करना चाहिए regular method of contraception की तरह है तो emergency contraception मतलब अगर कभी गलती से unprotected sexual intercourse आपने कर लिया या फिर आप कोई method यूज करें contraception का जैसे की condom आप यूज करें और वो slip off हो जाए या कोई ऐसी emergency आजाए कि जिसमें वो fail हो जाए contraceptive आप जो routine में यूज करें वो fail हो जाए तो उस condition में एक emergency contraception के तौर पी ये medicine यूज करी जाती है इसको unprotected sex के within 72 hours तक लेना होता है यानि कि 3 दिन के अंदर अंदर इस pill को अगर आप ले लेते हैं तो फिर ये आपकी pregnancy को रोग देती है तो अगर आपने तीन दिन के बाद लिया है फिर ये आपका असर जो है ये medicine नहीं करेगी within 72 hours इसको लेना होता है और उसमें भी अगर आप इसको जितनी जल्द से जल्द ले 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 उतना ये अच्छा काम करती है अब ये काम कैसे करती है ये देखे एक हामोन होता है वो क्या करता है कि आपकी जो ovaries है वहाँ से ये ovulation को रोग देता है तो अगर ovulation नहीं होता है एग release नहीं होता है तो उस condition में fertilization नहीं हो पाएगा इन केस अगर एग release हो गया है तो ये sperm और एग के fertilization को रोग देता है उस condition में भी pregnancy नहीं हो पाएगी और अगर by chance fertilization हो गया है तो ये uterine lining में ऐसे changes लाता है जिससे की वो जो fertilized egg है वो implant नहीं हो पाता है तो इस तरीके से ये medicine काम करती है और उसको लेना होता है within 72 hours अगर पह medicine उस case में abortion नहीं करती है मतलब उस case में तो आपकी pregnancy जो है वो रहती है तो अगर pregnancy और ये medicine जो है वो किसी काम आपके नहीं आने वाली है ये तभी तक काम आती है जब तक pregnancy नहीं हुई है pregnancy को रोकने के लिए ये medicine काम आती है इसके इलावा cotton powder use करने का एक त्यूसरा benefit होता है कि वहाँ पर जो sexually transmitted diseases हैं उनसे protect करता है वो तो वो protection भी आपको इस emergency contraception के थूँ नहीं मिलता है तो ये कुछ चीजे हैं इसके साथ अब इसके side effects के बारे में भी काफी लोग जानना चाहते हैं तो वो एक थोड़ा लंबा हो जाएगा वीडियो तो मैं next जो वीडियो post करूँगी वो unwanted 72 के side effects के बारे में आपको बताऊंगी तो उसका link जब वीडियो बन जाएगा मैं आपको description में भी दे दूँगी या फिर आप subscribe करेंगे तो आप next जो मेरा वीडियो आएगा side effects of unwanted 72 के बारे में वो आप देख सकते हैं अब हम बात करते हैं कि unwanted 72 लेने के बाद period का expect करें देखी ये एक हामोन होता है तो obviously ये आपके body के अंदर जो natural hormones होते हैं उनको भी affect करता है तो ये एक artificial uterine lining भी create करता है आपके uterus में तो इस तरीके से आप expect कर सकते हैं कि इसके बाद जो period आते हैं वो आपके बिल्कुल normal regular period से थोड़े different होते हैं इस sense में कि वो थोड़े से आपको heavy periods हो सकते हैं और थोड़ा उनमें pain जादा हो सकता उन periods में ना main point ये है यहाँ पे जिस चीज के आपको tension रहती है कि हमने unwanted 72 ले तो ली लेगिन क्या वाकई में हम कहीं pregnancy तो नहीं हो गई ये main tension रहती है आप लोग के दिमाग में इसलिए आप लोग period के लिए anxious रहते हैं कि इसके बाद जो period आता है उसके लिए ladies anxious रहती है unwanted 72 के बाद तो इसमें ऐसा है कि अगर within 3 weeks 3 हफतों के अंदर-अंदर आपका period नहीं आता है unwanted 72 लेने के बाद आपका within 3-4 weeks period आ जाना चाहिए अगर 3 हफते के अंदर-अंदर period नहीं आता है तो आप एक बाद pregnancy test कराके जरूर देखे तो इसमें यह होता है कि period थोड़ा सा delay हो जाता है unwanted 72 लेने के बाद period थोड़ा delay हो जाता है normally और चो period आता भी है वो थोड़ा heavy आता है और थोड़ा उसमें pain भी जादा होता है अगर आपने monthly cycle के early phase में यह pilli है उस case में देखा गया है कि period थोड़ा early आजाता है जो आपकी date थी उससे जल्दी period आजाता है तो इस तरीके से दोनों बाते देखी गई है कि या तो period आपका थोड़ा delay हो जाएगा जो कि जादतर cases में होता है कि period delay होता है और period का nature कैसा होता है मैंने अभी आपको बताया कि period थोड़ा सा heavy आ सकता है और थोड़ा उसमें pain जादा हो सकता है और अगर आपने early phase में लिया है early phase में अपनी monthly cycle के early phase में लिया है तो उस case में generally क्या होता है कि period थोड़ा सा जल्दी आ जाता है लेकिन main चीज जो ध्यान रखने की है वो ये है कि within three weeks जो है आपका period आ जाना चाहिए और अगर नहीं आता है तो फिर आप pregnancy test कराके देख लीजे हलाकि यहां में एक बात clear कर दूँ कि अगर आपने time से ली है unwanted 72 within 72 hours आपने ले ली है और खास तोर पे उसमें भी अगर आपने जल्द से जल्द ली है यानि कि first एक ही दिन में ले ली है दो दिन में ली है तो जितनी जल्दी आपने ली है उतने जादा इसके काम करने का जो chance होता है वो अच्छा होता है यह अच्छा काम करती है तो उस case में pregnancy generally होती नहीं है तो इस तरीके से मैं समझती हूँ कि आपको अपनी जो query थी कि unwanted 72 लेने के कितने दिन बाद तक period आता है आपको clear हो गया होगा अगर आप कुछ पूछना चाहती है तो आप मुझसे comment section में जरूर पूछ सकती है मैं जल्द से जल्द आपको reply करने की कोशिश करूगी अगर आपको यह video useful लगा है अच्छा लगा है तो आप मेरे video को like कर सकती है मेरे channel को subscribe कर सकती है मेरा channel अभी छोटा है मुझे आपके support की जरूरत है तो अगर आप subscribe करेंगी तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा encouragement मिलेगा मुझे ऐसे ही और useful videos बनाने के लिए तो मैं आपसे मिलूंगे अपने अगले video में जो की होने वाला है side effects of unwanted 72 के बारे में और तब तक आप अपना ख्याल रखिए